दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम आप बात करने वाले हैं बढ़ती उम्र के निशान, यानी कि अगर आपके चेहरे पे बहुत सारे wrinkles हो गए हैं, झुर्रियाँ हो गई हैं, स्किन बिल्कुल सिमट सी गई है, तो आप उसको घर पे ही अपने किचन में रखे कुछ सामान से चेहरे की झुर्रियों को गायब कर सकते हैं, स्किन को एकदम से जवां कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा चिंता की बात होती है, जिस महिला के फेस पे झुर्रियाँ आ जाती हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा ट्रीटमेंट करने की कोशिश करती हैं कि किसी भी तरीके से हमारी चेहरे की झुर्रियाँ जो हैं वो गायब हो जाएं। तो आज हम आपको बहुत ही आसान सा नुस्खा बताएंगे। तो आज की वीडियो में नुस्खा जो है सबसे पहले हम इसमें यूज़ करने वाले हैं लेमन। लेमन में क्या होता है, भर भर के विटामिन सी होता है। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन को जल्दी बूढ़ा नहीं करता है अगर हम अपने चेहरे पे विटामिन सी का यूज़ करते हैं। तो हम इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं आधा नींबू। तो नींबू के रस को अच्छे से आप निकाल लेंगे, बहुत आसानी से आपको नींबू का रस मिल जाएगा। और इसके बीजों को जो है आपको हटा देना है, बस आपको रोज़ाना करना है इसको। तो नींबू का बीज हम हटा देते हैं। और इसमें अगली चीज़ आपको लेना है शहद। शहद हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है, स्किन को जमा करती है और स्किन में चमक लेकर आती है। तो एक चम्मच के बराबर हम इसमें शहद डालेंगे नींबू के रस में। सिर्फ हमें दो चीज़ें मिला के ये रेमेडी तैयार कर लेनी है। अच्छे से शहद को इसमें मेल्ट करना है ताकि ये नींबू का रस और शहद अच्छे से मिक्स हो जाएं आपस में। फिर इसको आपको अपने चेहरे पे कैसे यूज़ करना है सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी, बस स्किप करके मत देखिएगा, नहीं तो कुछ ना कुछ आप मिस कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से रेमेडी तैयार हो गई है। इसको हमें लेना है अपनी फिंगर की हेल्प से और अपने चेहरे की जहाँ पे झुर्रियाँ ज़्यादा हैं, आपके माथे पे हैं या फिर आपके अपर लिप्स के आसपास हैं, तो उस पर अच्छे से आपको इसको मसाज करना है। मसाज आपको जब तक करना है जब तक कि ये हमने जो लिया है नुस्खा, इसको जो है आपकी स्किन में ऑब्जर्व ना हो जाए। अच्छे से ये आपकी स्किन में अंदर तक जाना चाहिए, तब तक आप इसकी मसाज कीजिए। मसाज करने में आपको पाँच से छः मिनट लग सकते हैं। अच्छे से मसाज करने के बाद में जब ये आपकी स्किन में ऑब्जर्व हो जाए तब आपको इसको दस मिनट के लिए छोड़ देना है। फिर दस मिनट के बाद अपने चेहरे को धोकर साफ कर लें। ऐसा डेली यूज़ करने से आप देखेंगे आपकी हफ्ते भर में जो चेहरे पे झुर्रियाँ हो गई हैं बहुत सारी, वो सब ख़त्म हो जाएंगी और स्किन आपकी एकदम से टाइट होने लगेगी और उसमें चमक भी आना स्टार्ट हो जाएगी।